भैया बहनों, नमस्कार। आज मैं आपको प्रश्नावली बारह ए के क्वेश्चन करवाऊंगा। पहला क्वेश्चन, यदि एक बिंदु y अक्ष पर है तो इसके x और z दोनों निर्देशांक जीरो होंगे। यदि एक बिंदु एक्स जेड तल में है तब इसका y निर्देशांक शून्य होगा। तीसरा क्वेश्चन, ये बिंदु हैं और हमें ये बताना है कि ये किस तल में स्थित हैं। बिंदु है एक तीन जीरो, जिस बिंदु का जेड कोऑर्डिनेट जीरो होगा वो एक्स वाई तल पर होगा। माइनस दो जीरो चार, जिस बिंदु का वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा वो एक्स जेड तल पर होगा। जीरो फोर माइनस वन, इस बिंदु का एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है इसलिए ये वाई जेड तल पर होगा। अब हमें क्वेश्चन नंबर फोर में बिंदु दिए हुए हैं और अष्टांश बताना है। दो एक चार, तो O X Y Z minus one two four O X dash Y Z one minus three two O X Y dash Z one five minus six O X Y Z dash दो माइनस एक माइनस तीन O X Y dash Z dash minus दो तीन माइनस पाँच O X dash Y Z dash minus चार माइनस एक तीन O X dash Y dash Z minus एक माइनस दो माइनस तीन O X dash Y dash Z dash. भैया बहनों, हमने यहाँ प्रथम तृतीय तृतीय नहीं लिखा, हमने उसके जो एक्चुअल में है हमने वो लिखा है। बिंदु दो माइनस तीन माइनस चार की एक्स अक्षीय दूरी अंडर रूट वाई कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस जेड कोऑर्डिनेट का स्क्वायर नौ प्लस सोलह अंडर रूट पच्चीस पाँच यूनिट। इसी बिंदु की वाई अक्षीय दूरी एक्स कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट का स्क्वायर जेड कोऑर्डिनेट का स्क्वायर चार प्लस सोलह दो अंडर रूट पाँच यूनिट। इसी की जेड अक्षीय दूरी अंडर रूट दो स्क्वायर प्लस माइनस तीन का होल स्क्वायर चार प्लस नौ अंडर रूट तेरह यूनिट। इतना ही करेंगे। धन्यवाद।